नमस्कार, Maruti Multimedia चैनल में आपका स्वागत है। मैं दुष्यंत सोनी खंडवा से आपके लिए बहुत ही अच्छा लेसन लेके आया हूँ और बहुत ही ज़रूरी लेसन लेके आया हूँ। यदि आप ढोलक बजाने की शुरुआत करना चाहते हैं और आज आपने सोचा है कि मैं ढोलक बजाना स्टार्ट करूँ और उसके लिए आपको सबसे पहला वीडियो चाहिए, तो ये सबसे पहला वीडियो होगा आपके लिए जो आपको देखना ज़रूरी, नहीं तो आप कोई भी ढोलक का कोई भी बोल अच्छे से नहीं बजा पाएंगे। तो सबसे पहले ये बोल, ये जो वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, ये आपको देखना चाहिए। इसमें मैं आज आपको शुरुआती सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करूँगा, साथ ही जो सबसे पहले शुरू करने वाले अक्षरों को जानना है वो उन सब चीज़ों की आपको मैं जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि जब हम ढोलक हाथ में लेते हैं तो हमें बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न ये आता है कि हम कौन से हिस्से को कौन से हाथ पे रखें। सबसे पहली बात तो मैं उसके लिए क्लियर करना चाहूँगा कि जो व्यक्ति राइट हैंडेड है, जो सीधे हाथ से काम करते हैं, लिखना, पढ़ना, खाना, जो भी चीज़ आप राइट हैंड से करते हैं, उन व्यक्तियों के लिए छोटा वाला ढोलक का छोटा वाला मुंह, जिसको चाटी बोलते हैं, उसको राइट हैंड पर रखना चाहिए और बेस वाला साइड जो बड़ा वाला हिस्सा उसको लेफ्ट हैंड पर रखना चाहिए। इसी का उल्टा यदि आप लेफ्टी हैं, उल्टे हाथ से सारे काम करते हैं, तो यही छोटा वाला मुंह लेफ्ट हैंड पे और बेस वाला मुंह राइट हैंड पे आपको रखना चाहिए। कुछ व्यक्ति राइट हैंडेड होने के बाद भी लेफ्ट हैंड से ढोलक बजाना स्टार्ट कर देते हैं, बहुत दिनों तक बजाते रहते हैं। तो यदि वो बहुत दिन यानी दो चार महीने या साल भर या उससे भी ज़्यादा दिनों से बजा रहे हैं तो फिर उन्हें हाथ बदलने की आवश्यकता नहीं है। कई बार उनका माइंड उस चीज़ को एस्केप कर लेता है, तो बेहतर है कि फिर उन्हीं को चलने दें, क्योंकि नया बजा पाना फिर कई बार मुश्किल हो जाता है। तो ये तो रहा हम कौन सा हाथ चूज़ करें कौन से मुंह के लिए। तो मैंने अभी आपको बताया कि राइट हैंड, जैसे मैं राइट हैंड से कार्य, सारे कार्य करता हूँ तो मैं सीधा हाथ छोटे वाले मुंह यानी चाटी पर रखता हूँ। अभी शुरुआत कैसे करनी, ढोलक को बजाने का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, तो वो अभी मैं समझाता हूँ। जैसे कोई लैंग्वेज, कोई भाषा यदि आप सीख रहे हैं, हिंदी है, अंग्रेजी है या कोई भी भाषा है, उसका अक्षर ज्ञान करना ज़रूरी है, उसका अल्फ़ाबेट्स जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे अब हिंदी पढ़ रहे हैं तो अ से लेके ज्ञ तक का सारा अक्षर आपको पढ़ते लिखते बोलते आना चाहिए। ऐसे ही अंग्रेजी में भी एट से लेकर जेड तक के सारे अक्षर पढ़ते लिखते याद आना चाहिए आपको, उसको देख करके समझ आना चाहिए। तो ऐसे ही ढोलक भी एक भाषा है, ढोलक की एक अपनी भाषा है जिसमें कि मात्र पांच अक्षर है। अब आप सोचें कि मात्र पांच अक्षर से सारी ढोलक बजती, तो बिल्कुल हाँ, ये पांच अक्षर से आप जितने भी बोल आज तक आपने सुने होंगे ढोलक पे, सारे बोल, सारे अक्षर इन पांच अक्षरों से बने, इन्हीं को मिला जुला के नए नए शब्द बनते जाते हैं। तो यदि वो पांच अक्षर हमने आज अच्छे से सीख लिया तो ढोलक बजाना हमारे लिए आसान हो जाएगा और बेहद ही आसान। तो बड़े अच्छे तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, सही तरीका बताऊंगा, वो आप स्ट्रिक्टली आपको फॉलो करना है और उसको अच्छे से समझना है।
तो पांच अक्षरों की शुरुआत करता हूँ। तो सबसे पहले हम सीधे हाथ का यूज़ करेंगे छोटे वाले मुंह पर। तो ये सीधे हाथ के हम दो भाग करेंगे, एक उंगली अलग, तीन उंगली अलग। मतलब जो हमारी पहली उंगली है उसको अलग करना है, तीन उंगलियों को एक साथ रखना है। मतलब एक प्रकार से हमारे हाथ में दो ही उंगलियों का फीलिंग आना चाहिए, एक उंगली और ये दो उंगली, ठीक। यदि इन दो उंगलियों को जो हमने बनाई है, तीन उंगली से एक दूसरी उंगली, इन दो उंगली से पूरा हमारा ढोलक बजता है। तो अब हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले अक्षर को जानने की। पहला अक्षर है ना। ना को हमें पहली उंगली को इस गोलाई, जो हमारी ये नट वाली गोलाई नहीं, इसके अंदर जो लकड़ी पे जो गोलाई है उस लकड़ी के ऊपर मार के ना बजाया जाता है। कैसे? सिर्फ उस उंगली के अलावा और कोई उंगली टच नहीं होना चाहिए। पहली उंगली किनारे पे मार के ना बजाया जाता है। ये ना का साउंड कुछ टन टन घंटी जैसा साउंड होता है। और ता, ना को ही ता कहा जाता है। ना और ता एक ही अक्षर है। यदि आपको कहीं ता बजाना है तब भी आपको ना ही बजाना है, कहीं ता मिलता है आपको तो आपको ना ही बजाना है। तो पहला अक्षर हो गया ना। दूसरा अक्षर है ती, जो नीचे की तीन उंगली की हमने जो एक उंगली बनाई थी, तीन उंगली से बिल्कुल मध्य भाग में थोड़ा अंदर ले आके चिपकाने से ती बजता है। ती, इसमें कोई साउंडिंग नहीं है, चिपकने वाला साउंड है ती। इसके बाद तीसरा अक्षर है तिट। तिट जो होता है वो दो अक्षरों का एक ही अक्षर है। तिट, तिट बजाने के लिए पहली उंगली को बीच में ले जाके चिपकाने से ती, देन नीचे की उंगली से मिला के ट, ति ट। अभी अकेला ती बजाने की विधि अलग है जो तीन उंगली से बजती है, पर ती ट यदि ऐसा पूरा बजाना है तो पहली उंगली से ती बजाएंगे, फिर नीचे की उंगली से ट, ती ट। तो तीन अक्षर हमने सीखे। पहला है ना, दूसरा है ती और तीसरा है तिट। इसमें एक बात ध्यान रखनी है कि ना की उंगली आपकी ऐसी पड़नी चाहिए कि टन टन वाला साउंड आए। तो ये तीन अक्षर हमने सीखे, ना, ती और तिट। अब बाकी बचे दो शब्द, वो आएंगे उल्टे हाथ पर। तो वो कैसे बजते हैं? एक साउंड होता है खुला, एक साउंड होता है बंद। बस दो प्रकार के अक्षर होते हैं। महिलाओं के लिए अलग सिखाऊंगा, पुरुषों के लिए अलग सिखाऊंगा। तो यदि महिलाएं सीखना चाहती हैं तो आपको हाथ पूरा खुला रखना है और जो हथेली की जो ऊपर वाली गादी है उसको ये किनारी यानी जहाँ लकड़ी, गोल लकड़ी है उसके ऊपर लगा के मारना है। वो मारना कैसा है कि वो उस पर चिपक ना जाए। चिपक जाएंगे तो वाइब्रेशन नहीं होगा। यदि आप हेडफोन लगा के सुनेंगे इस पूरे वर्ड्स को तो ये वाइब्रेशन वाला साउंड आएगा। तो साउंड जनरेट होना चाहिए। यदि वो चिपक गया तो साउंड जनरेट नहीं होगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना कि मारने के साथ ही उसने दूर हो जाना चाहिए। तो घे वाला साउंड आएगा, इसको बोलते हैं घे। ये वाइब्रेटिंग साउंड है, इसको बेस साउंड बोलते हैं, घे।
दूसरा अक्षर क, इन चार उंगलियों को बिल्कुल चिपका के मिडिल ऑफ द बेस, मतलब जो काला शाही वाला स्थान होता है, मसाले वाला जो स्थान होता है, उस पर आपको चिपका देना है। इसको बोलते हैं क या थाप लगाना। जब भी मैं आपको बताऊं कि क लगाना है तब भी आपको क ही बजाना है, और जब मैं आपको बताऊं कि थाप लगाना है तब भी आपको क ही बजाना है। तो अभी मैंने महिलाओं के हिसाब से घे बजाना सिखाया। यदि आप पुरुष हैं और एक प्रोफेशनल वादक बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको नई टेक्निक है घे की। आपको ऐसा सांप जैसा सांप का फन होता है वैसा एक आपको आ, बना लेना है हाथ को। और जो कलाई है, ये कलाई को ये जो गोला का लकड़ी है, लकड़ी पर नहीं, लकड़ी के अंदर जो ये नरम स्थान है जहाँ चमड़ा है, लकड़ी नहीं है, वहाँ पे आपको आपकी आ, कलाई को रख देना है। और मिडिल फिंगर, रिंग फिंगर, मध्यमा अनामिका, ये दो उंगलियों को मध्य भाग से थोड़ा सा आगे मार के घे बजाना है। मध्य भाग को ये थोड़ा आगे दोनों उंगलियों को एक साथ मारेंगे तो घे बजेगा। ये अभी खुला साउंड है, ये बंद साउंड नहीं है। और क या थाप लगाना दोनों में एक जैसा ही है। तो खैर, हमने पांच अक्षर जाने। पांच अक्षर जानने का मतलब ये हुआ कि यदि हम पांचों अक्षर सीख गए तो हमने दोनों हाथ अलग अलग चलाना सीख लिया। ना ती तिट राइट के अक्षर है, घे और क लेफ्ट के अक्षर हैं, दोनों हाथ हमने अलग अलग चलाना, इनके अक्षर हमने सीख लिए। अब चूंकि पांच अक्षरों से काम नहीं बनेगा, इनकी कुछ कंबाइंड अक्षर भी होते हैं जिनको कि हमें सीखना ज़रूरी होता है। उसको बोला जाता है दोनों हाथ से ढोलक बजाना। तो दोनों हाथ से ढोलक बजाए जाने वाले तीन अक्षर हैं जो इन्हीं पांच अक्षरों के बीच से ही बनते हैं। इन तीन ही पांच अक्षरों के मेल से तीन अक्षर और बनते हैं जो कि बहुत ज़रूरी अत्यावश्यक बोल हैं, तीन अक्षर। तो वो तीन अक्षर मैं आपको सिखाता हूँ। उसके पहले मैं आपको बताऊँ कि जो ढोलक आप देख रहे हैं ये जारी है, हमारे एक, एक व्यूअर हैं आसिफ अंसारी जी वेस्ट बंगाल में। ये ढोलक उनकी पसंद की ढोलक है और बहुत बढ़िया ढोलक उनके लिए बनाई है हमने। यदि आप भी एक अच्छी ढोलक, तबला, पखावज कुछ भी चाहते हैं, मेरे दिए हुए नंबर पर Whatsapp करके मुझसे आप उसकी जानकारी ले सकते हैं। एक हमारा नया चैनल चालू हुआ है जिसका नाम है Maruti Multimedia Shop. आप उस पर जाइए, बहुत सारे आपको इंस्ट्रूमेंटल वीडियोस मिलेंगे और बहुत सारे ज्ञान की नई नई वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। उस पर भी मैं, आप उसको सब्सक्राइब करें और उस पर बहुत सारी चीज़ें आप देख करके ज्ञानवर्धन करिए। यदि आप घर बैठे तबला, ढोलक, पखावा सीखना चाहते हैं तो आप मेरे दिए हुए नंबर Whatsapp करिए, ऑनलाइन क्लासेस की सारी प्रक्रिया जान के क्लास ज्वाइन करिए और घर बैठे प्रोफेशनल तबला, ढोलक, पखावज आप सीख सकते हैं। तो मैं आपको आप बजा बताने वाला था कि दोनों हाथ एक साथ चलाने वाले तीन अक्षर कौन कौन से हैं। तो राइट में जो अभी हमने तीन अक्षर सीखे थे, ना, ती और तिट, ये जो तीन अक्षर अभी हमने अलग अलग सीखे थे, बस इनके साथ एक एक करके हमें उल्टे हाथ का घे जोड़ देना है। तीनों अक्षर से हम घे जोड़ेंगे तो तीन नए शब्द मिलेंगे, वो मैं आपको समझाता हूँ। तो पहला राइट में अक्षर है ना, इस ना के साथ यदि हम घे जोड़ेंगे तो धा बनेगा। तो हम लिखेंगे ना प्लस घे is equal to धा। ना प्लस घे बराबर धा, यानी हम ना को और घे को एक साथ बजाएंगे तो जो मिला हुआ स्वर सुनाई देगा वो धा होगा। कैसे बजेगा धा? ना और घे को मिलाएंगे तो धा बनेगा। राइट में दूसरा अक्षर है ती। ती के लिए हमने बताया था तीन उंगली बीच में ले आके चिपकाते हैं। ती के साथ यदि हम घे मिलाते हैं तो धी बनता है। ना प्लस ओ ती प्लस घे is equal to धी, मतलब ती प्लस घे बराबर धी। तो ये ती है, ये घे है, इसको एक साथ एक टाइमिंग बजाएंगे तो धी सुनाई देगा। एक टाइमिंग पे लगना चाहिए, अलग अलग नहीं, एक टाइमिंग में दोनों हाथ एक साथ चला रहे हैं हम। तीसरा अक्षर था सीधे हाथ पर, वो है तिट। तिट ये दो अक्षर का एक अक्षर है, तो इसको जोड़ना है घे के साथ, तो तिट प्लस घे is equal to धिट। तिट को घे के साथ जोड़ेंगे तो धिट बनेगा। अब चूंकि तिट दो अक्षर है और घे जो है वो सिंगल है, तो पहली उंगली जो ती के लिए हम लगाएंगे उसके साथ घे बजाना है और ट खाली बजाना है। कैसा? धिट धिट धिट। तीन अक्षर दोनों हाथ से बजाने वाले हमने सीखे, धा, धी और धिट। कैसे बजेगा? ना और घे को मिलाएंगे तो धा, ती और घे को मिलाएंगे धी, और तिट और घे को मिलाएंगे तो धिट। तो बेसिकली पांच अक्षर जो इसकी मूल थे वो हमने पहले अलग अलग बजाना सीखा, फिर इसके बाद उन पांच अक्षरों से हमने तीन अक्षर और बजाए जो कि धा, धी, धिट इस प्रकार से आए। तो ये आठ अक्षर जो है बेहद ही ज़रूरी है आपको ढोलक बजाने की शुरुआत करने के लिए। पर अभी हम अक्षर अलग अलग सीख लिया, हमने इसका अभ्यास नहीं करा। तो अब हम इनका अभ्यास करेंगे और वो अभ्यास करने के लिए अभ्यास की बोल लिखेंगे। उन अभ्यास की बोलों से ये जो हमने सीखा है इनको हम प्रॉपर वे में बजा पाएंगे और उनको समझ पाएंगे। अभ्यास करने का तरीका भी मैं आपको इन बोलों के बाद बताऊंगा, तो वो ज़रूर आप देखिएगा कि उनका अभ्यास कैसे किया जाए। तो पहला अभ्यास का जो बोल है, मतलब जो आपको अभ्यास करना है प्रैक्टिस का बोल, वो आठ अक्षरों का है। वो है घे ना घे ना घे घे ना ना। बड़ा सिंपल वर्ड हो गया। घे बोला तो लेफ्ट में घे बजाना है और राइट में ना, बस घे ना घे ना घे घे ना ना।
पहला अभ्यास का बोल घे ना घे ना घे घे ना ना, ये आठ अक्षर का पहला अभ्यास का बोल है। दूसरे अभ्यास का बोल घे घे तिट घे घे ना ना। तो अभी हम बजाते हैं घे घे तिट घे घे ना ना, घे घे तिट घे घे ना ना, घे घे तिट घे घे ना ना। तीसरा अभ्यास का बोल है धा धा धी धी ना ना धी धी। तो अभी मैंने धा बजाना आपको सिखाया था कि ना और घे को मिलाएंगे तो धा बजेगा। तो धा धा धी के लिए हमने सीखा था ती और घे, धी धी ना हमारा इंडिविजुअल राइट में है, ना ना धी धी। धीरे धीरे बजाएंगे धा धा धी धी ना ना धी धी, धा धा धी धी ना ना धी धी। चौथा अभ्यास का बोल धा धी ना ती ना ना धे ट। अब इसमें धा धी और धिट तीनों अक्षर आ गए दोनों हाथ से, और ना और ती जैसे बोल भी आ गए। तो अभी हम देखते हैं कैसा बजेगा। धा धी ना ती ना ना धी ट, धा धी ना ती ना ना धी ट। एक्चुअली धिट एक बोल है तो उसको धी को अलग करके ट बजेगा नहीं, जब धी के साथ ट लगा तो धिट वाला धिट ही बजेगा, तिट के साथ गे वाला। धा धी ना ती ना ना धी ट। ये जो चार अभ्यास के बोल मैंने आपको जो दिए हैं, इन चार अभ्यास के बोलों को आपको प्रैक्टिस कैसे करना है वो चीज़ आपको ज़रूर समझनी है। जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति ढोलक बजाना स्टार्ट करता है तो उसको अभ्यास करना पड़ेगा, और अभ्यास के लिए कम से कम उसको एक घंटे का वक्त दिन में निकालना चाहिए। ये मैं बता रहा हूँ कम से कम, जितना ज़्यादा करेंगे उतना जल्दी आप सीखेंगे। तो कम से कम यदि आप एक घंटे का समय देते हैं और यदि चार बोल का आप अभ्यास करते हैं तो हर बोल को डिवाइडिंग होके एक घंटे के अनुसार पंद्रह मिनट हर बोल को आता है। तो पंद्रह मिनट, दस से पंद्रह मिनट एक बोल को इंडिविजुअली आपको प्रैक्टिस करना है, उसके साथ वर्किंग करना है।
फिर उसके बाद दूसरे बोल को पंद्रह मिनट, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, हम सबको अपना अपना टाइमिंग देना है। ऐसा कभी भी नहीं करना है कि एक बार पहले बजाया, दूसरे बार दूसरा बजाया, तीसरे बार तीसरा बजाया, एक एक बार बजा के फिर पहले पहुंच गए, तो कोई भी बोल आपके हाथ में सदेगा नहीं, आपके माइंड में वो अक्षर नहीं आ पाएंगे, तो ढोलक आप प्रॉपर नहीं बजा पाएंगे और आपको समझने में देर लग जाएगी। कई बार क्या होता है कि मेरा ये वीडियो देखने के बाद झट से दूसरा वीडियो उठाया, तीसरा वीडियो उठाया और कहीं का बोल देखने लग गए। ना ना ना, जब तक आपने बेसिक नहीं करा तब तक कोई बोल कोई काम का नहीं आपका। बेसिक करने के बाद ही आप सब चीज़ें सही बजा पाओगे। तो ये जो वीडियो मैंने आपके लिए बनाया था, जो सबसे पहले शुरुआत करने वाले व्यक्ति हैं, जो सबसे पहले शुरुआत करने वाली महिलाएं हैं, उनको ये वीडियो देख करके ढोलक बजाने की शुरुआत करनी चाहिए। इस वीडियो में आपको कैसा लगा, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप ज़रूर लाइक एंड शेयर करें। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर आपको इसको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। यदि आप हमारी एक नई चैनल पे जाएं जिसका नाम है Maruti Multimedia Shop, उस पर भी जाकर के आप बहुत सारे वीडियोस चेक करके उसको सब्सक्राइब करना चाहिए आपको, कि आपके लिए मैं बहुत सारे नए नए वीडियोस लाऊंगा उस पर भी और इस पर भी। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।